हिंदो धर्म में विविन धार्मिक गरंथ पाए जाते हैं जिनमें से एक है गरूट पुरान सम्मानेता लोग गरूट पुरान के उस गरंथ के रूप में जानते हैं जिसका पाठ व्यक्ति की मिर्तियों के पस्चात पढ़ा जाता है इस ग्रंत में आत्मा इस लोक से परलोक तक कैसे पहुंचती है उसके रास्ते में कैसी अर्चने आती है ये सब इस करूर ट्रांड में बताया गया है जीवन में कैसे करम करने से मिर्त्यु पस्चाद हमारी आत्मा को क्या हासिल होगा वो स्वर्ख जाएगी या नर्क भोगीगी या फिर उससे नया जन प्राप्थ होगा इसका सारा लेखा जोखा भी इस महान गरंत में शामिल किया गया है शायद आपको चान कर हैरानी होगी किन्तु जन्म मरन के रहिस्य को उजागर करने वाले महान तम गरंत में इस्त्री पुरुस के संबंधों से जोड़े मुख्य रहिश से भी खोले गए है पुरुस और इस्त्री दोनों ही योन संबंधों को लेकर कैसी रूची रखते हैं कैसे कैसे कर्म करते हैं उसके अनुसार अगले जन्म में उन्हें क्या हासिल होगा इसके बारे में इस पुराण में पूरी जानकारी दी गई है जो इस्त्री अपने पती को छोड़कर किसी भी पुरुस के साथ संबंध स्तापित करती है ऐसी इस्त्री पाप की भागेदार पंती है मृत्त्य के बाद ऐसी आत्मा को यमलोग की यातनाई सैनी पड़ती है और छिपकली सांप या चमकदर के रूप में नया जन्म मिलता है यदि कोई पुरुष इसी किसोरी कन्या का शारिरिक शोशन करता है तो मृत्य के बाद उसकी आत्मा को नर्क में जाकर दंड भोगना पड़ता है और यदि उसे नया जन्म हासिल भी होता है तो वो एक अजगर के रूप में जन्म लेता है अपने ही दोस्त को धोका देते हुए उसकी पत्नी के साथ संबंद स्तापित करने वाले पुरुष को गुरुड पुरान के अनुसार महापापी का दर्जा दिया जाता है ऐसे पुरुष की आत्मा को मृत्यू पस्चाथ अगले जन्म में गधे के रूप में नया जन्म मिलता है जिस गुरु से सिच्छा ली उसी को धोका दे कर उसकी पत्नी के साथ संबंद बनाने वाले पुरुष को मृत्यू के बाद यमलोक में भयानक दंड मिलता है उसे हर परकार की यातनाई भी दी जाती है और अगला जन्म गिर्गिट के रूप में होता है इस्त्री की मर्जी के खिलाब जाकर उसका हरन करने वाला पुरुष गरुड पुरान के अनुसार पापी है ऐसे पुरुष की आत्मा को मृत्यू के बाद परलोक में कस्ट भोगने पड़ते हैं इसे ब्रहा राक्षस के रूप में जन्म मिलता है ब्रहा राक्षस एक अद्रिश्य प्रजाती होती है जो किसी को दिखाई नहीं देती किसी इस्त्री के दामन पर कीचड उच्छालने वाला या भरी सवा में उसका अपमान करने वाला व्यक्ति गरुड पुरान के अनुसार अगले जन्म में नपुन्सक बंता है अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर इसके बारे में हमें राय जरूर देता है इस प्रिट्वल जबने की रिपोर्ट